एमसीयू यानी कि Marvel Cinematic Universe की 19वीं film Avengers Infinity War theatres में है और पूरी दुनिया भर में तहलका मचा रही है अपनी कमाई के साथ। रिकॉर्ड बना लिया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर चुकी है ये फिल्म। और आखिर बनाए भी कैसे ना, पिछले 10 सालों में मार्वल की 18 फिल्मों से मिलकर बनी है Avengers Infinity War. कौन सी है वो 18 फिल्में जिनके सुपर हीरोज और विलन की कहानी है Avengers Infinity War में? आइए जानते हैं उन 18 फिल्मों के बारे में। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक, आपने लॉगिन किया है FilmiBeat. दरअसल Marvel Cinematic Universe ने पिछले 10 सालों में यानी कि साल 2008 से 18 फिल्में दी हैं और इन्हीं 18 फिल्मों के सुपर हीरोज नजर आते हैं हमें एक साथ Avengers Infinity War में। पर ये 18 फिल्में कौन सी है तो आपको बताते चलें कि Marvel's ने तीन फेज में ये 18 फिल्में बनाई है, phase one, phase two, phase three. Phase one में छह फिल्में थी। जी हाँ, शुरुआत होती है साल 2008 में रिलीज हुई Iron Man के साथ। ये फेज वन की शुरुआत थी। Iron Man 2 मई 2018 को Iron Man आई थी। Then उसके बाद अगली फिल्म आई the incredible Hulk, जिसमें हल्क को इंट्रोड्यूस करवाया गया। 13 जून 2008 को रिलीज हुई थी हल्क। वहीं पर आती है Iron Man की दूसरी फिल्म जिसका नाम Iron Man 2। ये एमसीयू की तीसरी फिल्म थी। ये रिलीज हुई थी 7 मई 2010 को। वहीं पर उसके बाद इंट्रोड्यूस होता है Thor. जी हाँ, Thor आई थी 6 मई 2011 को। उसके बाद रिलीज होती है Caption America. जी हाँ, Captain America the first Avenger release हुई थी 22 जुलाई 2011 को। वहीं पर Marvel's द एवेंजर्स आई थी 4 मई 2012 को। तो इस तरीके से इन छह फिल्मों के साथ फेज वन कंप्लीट होता है। उसके बाद शुरू होता है फेज टू। फेज टू में आती है सबसे पहली फिल्म Iron Man थ्री, जो कि 3 मई 2013 को रिलीज हुई थी। उसके बाद 8 नवंबर 2013 को रिलीज होती है Thor द डार्क वर्ल्ड. वहीं पर Captain America the Winter Soldier, ये फिल्म रिलीज हुई थी 4 अप्रैल 2014 को। वहीं पर उसके बाद आती है फिल्म गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी, 1 अगस्त 2014 को यह फिल्म रिलीज हुई थी। Then उसके बाद आती है एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन, ये फिल्म रिलीज हुई थी 1 मई 2015 को। वहीं पर फेज टू की आखिरी फिल्म यानी कि एंटमैन, ये रिलीज हुई थी 17 जुलाई 2015 को। तो इस तरीके से 12 फिल्में हो जाती है 2015 तक, यानी कि फेज वन और फेज टू कंप्लीट होता है। Then बारी आती है फेज थ्री की, और फेज थ्री की पहली फिल्म यानी कि Marvel's की तेरहवीं फिल्म थी Caption America सिविल वॉर। 6 मई 2016 को यह फिल्म रिलीज हुई थी। Then उसके बाद डॉक्टर स्ट्रेंज की एंट्री होती है फेज थ्री में 4 नवंबर 2016 को। Then उसके बाद फिल्म आती है गार्डियंस ऑफ गैलेक्सी वॉल्यूम 2, ये फिल्म रिलीज होती है 5 मई 2017 को। उसके बाद स्पाइडरमैन की एंट्री होती है। जी हाँ, स्पाइडरमैन होम कमिंग 7 जुलाई 2017 को इस फिल्म को रिलीज किया गया था। वहीं पर Thor का थर्ड पार्ट यानी कि Thor रैग्नारॉक आती है 3 नवंबर 2017 को। Then introduce करवाया गया ब्लैक पैंथर को, जो कि 16 फरवरी 2018 को रिलीज हुई थी। तो इस तरीके से ये 18 फिल्में हुई। फेज थ्री में ही आ जाती है Marvel's की 19वीं फिल्म Avengers Infinity War, जो थिएटर्स में कमाई के रिकॉर्ड्स बना रही है। सारे सुपर हीरोज नजर आते हैं। अब तक का सबसे दमदार विलन Thanos नजर आता है।
तो इस तरीके से ये पहले 18 फिल्में रिलीज होती हैं और इन 18 फिल्मों से मिलकर बनती है Avengers Infinity War. बहरहाल आपको बताते चलें कि Avengers Infinity War अपने पहले पार्ट के साथ रिलीज हुई है, इसका दूसरा पार्ट भी रिलीज होगा। हालांकि Marvel's ने पहले इस बारे में नहीं बताया था कि ये फिल्म एक ही पार्ट में आएगी, इसका दूसरा पार्ट भी क्लाइमेक्स पे जाके रुक जाने वाला है। पर फिल्म देखने के बाद इस बात का खुलासा हो गया और फैंस कहीं ना कहीं परेशान भी रहे कि आखिर क्लाइमेक्स पर इस फिल्म को ऐसे क्यों छोड़ दिया गया, क्योंकि एक्साइटमेंट बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।